So hey everyone this is Charon. तो जैसे कि हमने आ, कल इंट्रोडक्शन डाला था हम कौन सा कोर्स लॉन्च करने वाले, तो ये हमारे कोर्स का सबसे पहला वीडियो होने वाला है और इसमें हम Linux के कुछ बेसिक्स सीख रहे होंगे। तो बिना किसी देरी के आइए शुरू करते हैं। तो प्रैक्टिकल चालू करने से पहले, यानी कि मैं जो आज बेसिक्स कमांड सिखाऊंगा वो चालू करने से पहले हम थोड़ा Linux की राम कथा जान लेते हैं, आखिर में Linux क्या है। तो Linux सबसे पहले रिलीज़ किया गया था 17 सितंबर 1991 को बाय लिनस या फिर लाइनस, जो भी कह लो उसका नाम। तो वो पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा जो कर्नल इंस्टॉल हुए हैं वो सिर्फ Linux के हैं, क्योंकि आ, आ, एक फैक्ट बताता हूँ, आपके जो स्मार्टफोन है उसमें भी Linux ही रन हो रहा है एंड्रॉयड में। तो अगर हम इन्फोसेक पर्सपेक्टिव से सोचें तो यहाँ पे दो रीजंस निकल के आते हैं हमें Linux को क्यों रन या फिर क्यों यूज़ करना चाहिए। सबसे पहले मोस्ट ऑफ द सर्वर्स जो रन होते हैं पूरे वर्ल्ड वाइड में वो Linux के होते हैं और उसे हैक करने के लिए हमें Linux सीखना तो ज़रूरी है। और सेकंड रीज़न ये है कि जो हैकिंग के most of the pen testing tools है वो हमें Linux पे मिलते, सारे कोलेबरेट करके एक ही जगह पे रखा गया है। तो इससे अच्छा प्लेटफॉर्म हमें और कहाँ ही मिलेगा। तो ये चैप्टर में सिर्फ बेसिक्स कमांड्स के बारे में हम बात करने वाले हैं। I hope इसमें एक से दो या फिर तीन वीडियो लगेंगे, जो हमें आगे यूज़ होगा मैं वही कमांड्स बताऊंगा। और एक और बात, Linux जो है वो कर्नल है, कभी भी किसी से ये मत कह देना कि वो ओएस है। उस हिसाब से Linux के पास बहुत सारी डिस्ट्रीब्यूशन है और जो Linux के अलग अलग प्लेटफॉर्म या फिर अलग अलग वर्जन्स आते हैं उसे हम डिस्ट्रोस कहते हैं। और उन सब के अलग अलग काम है, जैसे कि कोई डेस्कटॉप एनवायरनमेंट को अच्छे से सपोर्ट करता है तो कोई बहुत ही फास्ट होता है, तो कोई फाइल मैनेजमेंट को प्रोसेस करता है। हंड्रेड्स ऑफ डिस्ट्रोज है, लेकिन मैं तीन चार बता देता हूँ। एक Debian, Red Hat, CentOS and Arch. तो Linux को कैसे इंस्टॉल करना है आप यूट्यूब पे देख सकते हो, ढेर सारी वीडियो पड़े, मैं उस पर नहीं जाऊँगा। तो सबसे पहले हम अपना टर्मिनल खोल लेते हैं जिस पे हम अपने कमांड्स को प्रैक्टिकली इम्प्रूव करेंगे, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम है ना आप डेस्कटॉपली भी कर सकते हैं लेकिन वो फास्ट नहीं होता और मोस्ट ऑफ द टाइम आपको टर्मिनल पे काम करने की ज़रूरत पड़ेगी ज़्यादातर। आप धीरे धीरे समझ जाओगे हम टर्मिनल क्यों यूज़ कर रहे हैं। तो Linux में हम सबसे पहले नेविगेटिंग पैनल पे जाएंगे, जो कि हम देखेंगे क्या होते हैं P W D command, C D। तो आइए हम पहले देख लेते हैं। पी डब्ल्यू डी का मतलब है प्रेजेंट वर्किंग डायरेक्टरी, यानी कि हम जहाँ पर भी काम कर रहे हैं वो हमें प्रिंट करवा दो। तो यहाँ पे मैं पी डब्ल्यू डी टाइप करता हूँ और यहाँ पे हमें बता रहा है कि हम होम काली डायरेक्टरी में। फॉर एग्जांपल हम अभी एल एस कर लेते हैं और हमें जाना है डेस्कटॉप्स के अंदर।
तो अब आ गए हैं हम अपने फोल्डर के अंदर डेस्कटॉप, और उसके अंदर भी एक और फोल्डर है, वो है प्रैक्टिस। तो यहाँ पे आपने जैसे देखा हमने सीडी किया, हम सीडी करके अलग अलग डायरेक्टरीज में जा सकते हैं। जैसे कि सीडी का फुल फॉर्म हो गया चेंज डायरेक्टरी। अगर आपको पीछे आना है एक कदम डायरेक्टरी में तो हम सीडी और डबल डॉट करेंगे तो वो एक स्टेप पीछे आ जाएगा। आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि हम पहले प्रैक्टिस में थे और अब डेस्कटॉप में आ गए हैं और हमें फिर से उस डायरेक्टरी में जाना है तो हम सीडी और फिर से उसका नाम लिख देंगे और एंटर, और हम फिर से उसी डायरेक्टरी में जा चले जाएंगे। और क्या हो, हमें वहीं पे आना है जहाँ पे हम सबसे पहले थे। तो हम करेंगे सीडी और यहाँ पे कर्ली एक स्केप के नीचे बटन है, वो आप क्लिक कर देना, मुझे नहीं पता इसे क्या कहते। और हमने इंटर किया, हम उसी जगह पे आ गए। हम फिर से पीडब्ल्यूडी करते हैं और ये आप देख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे कंट्रोल एल करता हूँ, पूरा क्लियर कर दिया और हम आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे अब हम फाइल्स की तरफ जाएंगे। आपने एल एस देखा कि मैंने लिस्टिंग डायरेक्टरी के लिए किया है, मैं फिर से दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे हम ये वाले कुछ कमांड्स करेंगे। मैं इस पैनल को थोड़ा साइड में ले लेता हूँ ताकि हमें दिखे हम जब टर्मिनल में यूज़ करें हमें क्या क्या यूज़ करना है। तो सबसे पहले हम अपने डायरेक्टरी में चले जाते हैं यहाँ पे और यहाँ पे फाइल्स को देखते हैं। एल एस किया तो हमने ये देखा कि हमारी फ़ाइल के अंदर और क्या क्या है। फॉर एग्ज़ाम्पल हम पीछे आ जाते और फिर एल एस करते तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे दो फोल्डर है। हम और थोड़ा पीछे आ जाते और एल एस करते लिस्ट, तो यहाँ पे हमारे पास ये सारे डायरेक्टरीज आ गए। तो अब बात करते एक advance step L S T R के बारे में। तो यहाँ पे अब क्या होगा, हमने एल एस से तो हमें सिर्फ डिटेल्स दिखते कौन सी फाइल है। जो यहाँ पे हम फंक्शंस लगाएंगे एल टी आर, तो हमें साथ में इसके परमिशंस दिखेंगे, रीड, राइट और एग्जीक्यूट की परमिशन। अगर आपको इसके बारे में सीखना है तो मैंने ऑलरेडी Linux फाइल परमिशंस के ऊपर वीडियो बनाया है, आप वो देखोगे तो ज़्यादा सही रहेगा क्योंकि बहुत ही डिटेल में मैंने उसे समझाया है। और यहाँ पे मॉडिफिकेशन डेट्स दिख रहे, कब इस फाइल को मॉडिफाई किया गया था, कब क्रिएट किया गया था और इसका यूज़र कौन है और ग्रुप में कौन है। तो अब हम बात करेंगे फाइल कमांड के बारे में। फाइल क्या करता है, फॉर एग्जांपल हम ये देख लेते हैं हमारे पास कौन से फाइल्स है। तो यहाँ पे हमारे पास दो कंटेंट है, एक फाइल डॉट टी एक्स टी और एक नेम। तो अब हम करते हैं फाइल और फाइल डॉट टी एक्स टी, तो ये हमें बता देता है कि उस फाइल के अंदर का कंटेंट क्या है। फॉर एग्जांपल आप जब प्रोग्रामिंग सीखोगे तो वहाँ पे डेटा टाइप्स होते हैं, उस फाइल के डेटा टाइप्स क्या है वो आपको ये फाइल कमांड बता देगा। अब बात करते हैं हम कैट के बारे में। कैट कोई बिल्ली नहीं, यहाँ पे एक टूल है जो कि हम फाइल को व्यू कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम देखते हैं फाइल डॉट टी एक्स टी को, तो हमारे पास उसमें क्या क्या है।
तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने आ, कुछ कंटेंट यहाँ पे लिखा है और उससे हम इस कैट के कमांड से देख पा रहे हमें सिंपली कैट टूल का नाम लेना है और आगे जो फाइल है हमारा उसे टाइप कर देना है। तो ये फोल्डर के साथ काम नहीं करेगा, ये सिर्फ फाइल्स के साथ काम करता है। तो यहाँ पे मेरे पास एक और फाइल है, हम फिर से करते हैं कैट नेम, ओके। तो यहाँ पे एंटर किया, इसके अंदर कुछ नाम्स थे तो वो हमें दिख गए उस फाइल के कंटेंट। तो अब हम बात करते हैं लेस के बारे में। लेस अगर में क्या करता है, हमारे पास बहुत सारे कंटेंट है एक फ़ाइल के अंदर और हमें वो थोड़ा थोड़ा देखना है क्योंकि वो हमारे सिस्टम को क्रैश कर सकता है अगर बहुत सारा हुआ तो। तो यहाँ पे हम देंगे नेम, ये हमारा सेकंड फोल्डर का नाम है फाइल का। तो अब इसे हम करते हैं एंटर और ये हम जैसे जैसे एंटर करेंगे वैसे वैसे ये थोड़ा थोड़ा कंटेंट दिखाते जाएगा और एंटर दबा के रखेंगे तो ये दिखाते ही जाएगा जहाँ जब तक ये ख़त्म ना हो जाए। कंट्रोल जेड से आप बाहर आ सकते हो। और अब बात करते हैं मोर के बारे में। ये सेम अल्टरनेटिव है लेस कमांड का। तो आइए देख लेते हैं, हम नेम करते और एंटर करते। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वैसा ही कुछ फंक्शन है, लेकिन यहाँ पे थोड़ी डिटेल्स दिखाई जा रही है फाइल के कितना कंटेंट रह गया है। तो मैं एंटर दबाई जा रहा हूँ और डिटेल्स मतलब फाइल के कंटेंट बाहर आ रहे हैं। तो ये तो था अल्टरनेटिव लेस और मोर का। अगर हमें चीज़ें थोड़ी थोड़ी देखनी है, अगर हमें एक ही साथ पूरी देखनी है तो हम कैट कर सकते हैं। और अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हम थोड़ी चीज़ें ना फाइल्स के साथ करते हैं। Linux में फाइल्स वगैरह क्या होते हैं, तो सबसे पहले किसी को भी चीज़ें दिए जाएगा तो वो ये सीखना चाहेगा कि फ़ाइल कैसे बनाया जाता है। तो ये तो आप Linux में मैनुअली भी बना सकते हो जैसे आप विंडोज़ में बनाते हो, लेकिन मैं टर्मिनल के साथ सिखाऊंगा। तो यहाँ पे आप टच लिखोगे और उसके बाद आपको जो भी फाइल बनाना है वो नाम दे दो। जैसे कि मैं देना चाहता हूँ om dot om dot T X T और मैं इंटर करता हूँ और एल एस करता हूँ। मैं देखना चाहता हूँ नीचे क्या क्या हमारे पास है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे ओम डॉट टी एक्स टी बन गया है। प्रूफ के लिए मैं एक और फाइल बना देता हूँ। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास एक और फाइल आ गया है कृष्णा डॉट टी एक्स टी। तो आप ये समझ गए होंगे हम टच कमांड इसलिए यूज़ करेंगे, हमें फाइल क्रिएट करना है और सी पी हम कॉपी करते चीज़ों को। फॉर एग्जांपल अब है ना मैं एक डायरेक्टरी पीछे चलता हूँ और यहाँ पे दिखाता हूँ। यहाँ पे सिर्फ दो फोल्डर से, एक सी टी एफ और एक प्रैक्टिस। तो अब मैं क्या करता हूँ, मैं प्रैक्टिस के अंदर चला जाता हूँ और मैं यहाँ से ना कृष्णा फ़ाइल को कॉपी कर लेता हूँ सी पी और मैं पीछे वाले डायरेक्टरी में इसे पेस्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने किया एंटर और यहाँ पे तो कृष्णा रहेगा क्योंकि हमने कॉपी कमांड यूज़ किया है। तो सी डी अब आप यहाँ पे देखोगे हमारी वो file Krishna dot T X T copy होके पीछे आ गया है हमारे पिछले डायरेक्टरी में। तो अब हम अपने ओरिजिनल डायरेक्टरी में वापस चलते हैं और उसके बाद हम सीखेंगे डायरेक्टरीज कैसे बनाएं। अभी तो हमने सिर्फ फाइल बनाया टच कमांड से। अगर हमें डायरेक्टरीज बनाना है तो हम कमांड देंगे एम के डी I R और यहाँ पे हम अपने फाइल का नाम दे देंगे, जैसे कि ओम टू दे देंगे और यहाँ पे एंटर करेंगे। तो यहाँ पे एल एस करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ओम टू दिख रहा है जो कि ब्लू कलर में, वो इंडिकेट कर रहा है कि वो एक डायरेक्टरी है और नॉर्मल फॉन्ट में है, कलर में है, वो हमें इंडिकेट कर रहे हैं वो एक फाइल टेक्स्ट है। अगर हमें ओम टू को रिमूव करना है तो हम सिंपली ये कमांड देंगे आर एम डी I R और ओम टू दे देंगे और एंटर करेंगे। तो यहाँ से आप देखोगे तो यहाँ पे ओम टू डिलीट हो गया है। और यहाँ पे आप गौर करोगे यहाँ पे मैंने आर एम आर एफ ये दिया, यह बहुत ही डेंजरस कमांड है। अगर फाइल में कुछ कंटेंट रहा तो वो normally R M D I R से रिमूव नहीं होता, लेकिन अगर हमें आ, उसे फोर्सफुली डिलीट करना है तो हम यहाँ पे ये एक्सटेंशन लगा सकते हैं जिससे वो फाइल को डिलीट कर देगा। ये थोड़ा डेंजरस हो सकता है क्योंकि अगर वो सिस्टम की कॉन्फ़िगरेशन फाइल हुआ तो वो पूरा डिलीट कर देगा और सिस्टम क्रैश हो जाएगा। खैर मैंने तो ये डायरेक्टरी को कैसे रिमूव किया जाता है वो बताया, और अब हम देख लेते फाइल्स को कैसे रिमूव किया जाता है। तो सिंपली आर एम है, डी I R नहीं लगाना है, और कृष्णा हम यहाँ पे कृष्णा डॉट टी एक्स टी करेंगे और एंटर करूँगा तो दिखाता हूँ यहाँ पे कृष्णा डॉट टी एक्स टी चला गया है। तो कई बार क्या होता है हमारे पास है ना चीज़ें होती है और हमें वो उसे फाइंड करने की ज़रूरत पड़ती है, हमारे पास वो कहाँ पे है हमें उसकी पाथ नहीं पता रहता, वो कौन से फोल्डर में एग्जिस्ट कर रहा है। तो यहाँ पे हमारे पास तीन कमांड आते हैं जो कि है फाइंड, लोकेट और विच. ये तीनों ही एक ही काम करते हैं लेकिन इनके थोड़े थोड़े डिफरेंस है। आइए हम समझ लेते हैं फाइल्स को कैसे फाइंड किया जाता है। तो सबसे पहले हम देखेंगे फाइंड कमांड कैसे काम करता है। तो यहाँ पे मैंने अपने टूल को कॉल किया और यहाँ पे मैंने ये डायरेक्टरी दी। इसका मतलब है सबसे पीछे से कॉल करना है। हमारे पास बहुत सारे फोल्डर्स होते हैं, वो फोल्डर्स की शुरुआत यहीं से होती है। और उसके बाद मैंने डिफाइन किया वो फाइल का नाम है वर्ड लिस्ट, और जो भी एरर आ जाए भाई साहब वो आप इसमें डाल दीजिए। तो अब हम करते हैं एंटर।
तो अब आप देख पा रहे होंगे जहाँ जहाँ वर्ड लिस्ट नाम की फोल्डर है वो हमें बता रहा है यूज़र बिन के अंदर ये है और यहाँ पे शेयर के अंदर है और यहाँ पे डर्ब के अंदर भी है। तो ऐसे हमें चीज़ों को फाइंड करना है तो ये फाइंड कर लेता है। और अब बात करते हैं हम लोकेट के बारे में। लोकेट एक कमांड है जो कि ऑटो बहुत ही फास्ट होता है फाइंड कमांड से, लेकिन ये फाइंड से अलग ऐसे होता है, ये ऑलरेडी इसकी एक डेटाबेस होती है उसमें सेट होते हैं कि ये चीज़ें यहाँ पे, तो ये बहुत ही फास्टली काम करेगा। लोकेट वर्ड लिस्ट मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ और एंटर किया, जितने भी वर्ड लिस्ट जहाँ पे एग्जिस्ट करते हो सारी डिटेल्स दे दी इसने मेरे को। लेकिन इसे हमें टाइम टाइम टू अपडेट करना पड़ता है, तो उसके लिए कमांड है सूडो अपडेट डीबी, ये करते ही वो अपडेट हो जाएगा। हमने पासवर्ड दे दिया अपने सिस्टम का। और अब हम लास्ट अपने कमांड के बारे में बात करने वाले जो कि है विच। तो सबसे पहले हम यहाँ पे फाइंड कर लेते हैं बैश। बैश जो होता है वो शेल होता है, तो बैश कहाँ पे एग्जिस्ट करता है? यूज़र बिन बैश में। यहाँ पे एक और शेल होते हैं जो कि है, थिंक मैंने कुछ गलत टाइप कर दिया, विच जेड एस एच हम कर लेते हैं, ये भी एक टर्मिनल होता है। शेल के टाइप्स होते हैं कई सारे, एक फिश होता है, बैश होता है, शेल होता है, एस एच होता है, कई सारे, वो हम धीरे धीरे सीखेंगे जैसे जैसे हम कोर्स में आगे जाएंगे। तो जैसे कि हमने यहाँ पे फाइंड कैसे करते हैं चीज़ों को, यहाँ पे तीन टूल मिलते हैं जो कि है फाइंड, लोकेट और विच। ऐसे ही हमने आज के सारे टॉपिक्स कंप्लीट कर लिए। इसके और कमांड्स है जो कि हम अगली वीडियो में देखेंगे, क्योंकि हमारी वीडियो को हमें बड़ा नहीं करना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने नेविगेशन देखा, चीज़ें कैसे शिफ्ट होती है, वर्किंग डायरेक्टरी कैसे पता लगाया जाता है। यहाँ पे हमने फाइल्स से रिलेटेड कमांड देखे कि हम फाइल को कैसे लिस्ट कर सकते हैं, उन्हें थोड़ा-थोड़ा देखना है या पूरा देखना है एक साथ। और यहाँ पे हमने फाइल कैसे बनाया जाता है, कैसे डिलीट किया जाता है वो देखा। तो I hope आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो। So please let me know in the comment और I will say thank you for watching. आपने यहाँ तक वीडियो देखी।